Hello friends, कैसे हैं आप सब बिहार सिविल कोड परिच्छा का आप लोग इंतजार करें हो, कलर्क या अर्दली या प्यून जिसे आप कहते हो, इस एक्जाम डेट की हम बात करेंगे और सारी वो निटी ग्रिटी या छोटी सीजों पर हम बात करेंगे और सबसे ज़्यादा जुरूर एड्मिट कार्ट फॉर एक्जामिनेशन 17-12 वही पुरानावल एड्मिट कार्ट जो इन दोरो एक्जाम के आलावे डिक्लेयर किया गया था, आपको वही दिखरा होगा अभी भी, अब समाल ही है कि भाई इतने दिन से बात चल लही है, काफी बच्चे जब क्वैरी करते है हर जगा वह पूछते हैं, तो यूट्यूब हो या गूगल हो रेकमेंड करता है कि आप इस पर वीडियो बनाईए, तो हमारी मजबूरी हो जाती है, इस चीज को भी समझना आपकी जरूत है, चुकि आप लोग सर्च करते हो, इसलिए वो दिखता है, तो कोई बात नहीं है ये परिशानी की बात नहीं है, परिशानी की बात ये है कि एक्जाम हो क्यों ने रहा है, एक्जाम का जो ओफिसिल रेकॉर्ड अगर हम देखें और या गौर्नमेंट सोर्सेज की तरफ से अगर जो बात की जा रही है, वो बात की जा रही है, आपको हम बता दे, जन्वरी लास्ट तक आपकी एक्जाम डेट अनाउंस कर दी जाएगे एक्चुली हुआ यह है कि एक तो एलेक्शन आने वाला है और इतने बड़े-बड़े संक्या में वैकेंसी हैं और इतना ज्यादा-ज्यादा फॉर्म जैसे बिहार एससी का ही लेलो हमने क्या किया है कि बिहार एस लेकिन आप सही तरीके से पढ़ोगे तो तो यह कोर्स आपको मिल जाएगा बहुत ही कम प्राइस में अभी मिल रहा है आपको मिल जाएगा जरूर जोइन करिए और जन्वरी लास्ट तक आपके एक्जामीनेशन का जो भी अपडेट होगा वह आ जाएगा हम आपको वीडि